REET के सभी विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप लोग और यूट्यूब चैनल से आप जुड़े हुए हैं? तो दोस्तों, रीट एग्ज़ाम को 40 दिन बचे हैं। अगर आज 15 मार्च से हम अगर जोड़ें तो 25 अप्रैल तक, तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से आप 40 दिन को सही मैनेज करके अपनी तैयारी को और ज़्यादा शानदार परिष्कृत कर सकते हो और आप कामयाबी की ओर कदम बढ़ा सकते हो तेज़ी से। दोस्तों, आप ये मान के चलें कि अभी 40 दिन आपके पास है, आपने इतने दिन कितना पढ़ा कितना नहीं पढ़ा, अभी के दिन भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप रोज़ाना मान लीजिए 8-10 घंटे पढ़ रहे हैं और उनमें से एक क्वेश्चन भी नया, एक क्वेश्चन भी एग्जाम में फंस गया, 10 घंटे आपने पढ़ा, कम से कम 70-80 पृष्ठ आप रिवीजन कर लेते हैं 10 घंटे में, 8-10 घंटे में, उनमें से एक क्वेश्चन, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे साइको का हो, अगर आ जाता है एग्जाम में नया, तो 40 दिन में नए 40 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएंगे। 50-60 कॉमन क्वेश्चन तो आप कभी भी एग्जाम दिलवा लो कर सकते हैं, नए क्वेश्चन ये और आ गए, तो इस तरह से आप 60, 40, 100, ठीक है, और आपको 120 का स्तर, तो आपने कुछ इतने दिन भी तैयारी की है, लगभग आपने इतने दिन की तैयारी से भी आप मेरे ख्याल से काफ़ी कुछ अचीव कर सकते हैं। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि अभी अगर आप रोज़ पढ़ेंगे तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। अभी लोहा गर्म है, मार दो हथौड़ा। अभी आप अपने आगे के कैरियर को नई दिशा दे सकते हैं। कितने ही लोग हो, चाहे कितने कंपटीशन की तैयारी करने वाले हो, एग्जाम के दिनों में अगर महीना डेढ़ महीना गड़बड़ा जाता है मामला, तो जो है कि कराई मेहनत जो है उस पर पानी फिर सकता है। इसलिए मैं दुआ करता हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपके किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं आए और आपकी तैयारी अनवरत बनी रहे। हालांकि कई बार बाधाएं आती है, मुसीबतें आती है, वो आपके धैर्य की परीक्षा लेना चाहती है, तो आपको अपना धैर्य रखना है और उन बाधाओं से बड़े ही धैर्य से और सलीके से पार करते हुए अपने कर्तव्य पथ पर, अपने लक्ष्य पर नज़र रखनी है और स्टडी को जारी रखना है। आत्मविश्वास रखें, यानी आप खुद पर भरोसा रखें, अपने आप से, जैसे थ्री इडियट में कहते हैं ऑल is well, उसी तरह से आप अपने आप से कहते रहें कि सब कुछ ठीक है, पॉजिटिव सोचें। ऐसे नहीं तो चलाकर आप बैठ जाएं आंखें बंद करके कुर्सी पे और खुद सोचना शुरू करें, मन मन से दोहराएं कि मेरी तैयारी अच्छी है, मैं तैयारी अच्छी कर रहा हूँ और मेरा सिलेक्शन होगा, मुझे पूरा विश्वास है मेरा सिलेक्शन होगा। आप खुद खुद से इसी प्रकार के ये जो वाक्य दोहराएंगे थोड़ा, तो उससे कॉन्फिडेंस आएगा।
और रिवीजन करें। अब जो समय है दोहरान का है, ऐसी चीज़ें जो आपके कुछ टॉपिक वीक है उनको आप अब देख सकते हैं। कुछ टॉपिक ऐसे भी हो सकते हैं जो आपके समझ में ही नहीं आ रहे, आप चाहते हैं कि इनको छोड़ें। कुछ एक टॉपिक ऐसे हो सकते हैं जिनको आप पूरी तरह से छोड़ सकते हैं, मगर रिवीजन वाला जो है वो रखें। जो कुछ पढ़ लिया है उसको रिवीजन करें, कुछ पढ़ना बाकी था उसको पढ़ें। नई पुस्तकों से दूर रहें। अब आप मार्केट जाओ और कोई बड़ी सी मोटी सी कोई किताब उठा के ले आओ तो वो अब ठीक नहीं है, क्योंकि वो अब आपको एक टेंशन देने वाला हो सकता है। जो मटेरियल आपके पास उपलब्ध है, जो आपने अब तक पढ़ा है, उसी को पढ़ें। एक ही चीज़ को दस किताबों से पढ़ने की बजाय एक ही अच्छी मानक पुस्तक हो, विश्वसनीय, लोकप्रिय, भरोसेमंद और आपको भी अच्छी लग रही हो, आपको मन को भा रही हो, वो पुस्तक जो है उसी को आप पढ़िए। जैसे मनोविज्ञान के लिए एक पुस्तक आपको पढ़ लीजिए, हिंदी के लिए, ठीक है। उसके अलावा जैसे मान लीजिए आपके और भी जो विषय है, जो भाषा है आपके अंग्रेजी या संस्कृत, उनके लिए सामाजिक है या विज्ञान है, तो बेसिक की किताबें छः से दस तक वाले आपने पढ़ ली होगी, नहीं पढ़ी है तो अब तो आप लाके कब पढ़ोगे, पढ़ ली है तो उनको रिवीजन कर लेवें। उसके अलावा आपको लग रहा है कि वो पढ़ लिए, उनमें से तो लगभग पूरा तैयार है, तो आप थोड़ा बहुत कहीं इधर उधर का और देख सकते हो। आपको वो किताबें नहीं मिली, आप नहीं पढ़ी या पढ़ ली मगर आप उनको चाहते हैं कि उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलें उन किताबों में से, तो मैं हम आपको बार बार बताते ही हैं कि हमारे yes Guru एप के ऊपर जो है ये लोगो है उसका, हमने वो Test सीरीज डाल रखी है जहां करीब तीन हज़ार के आसपास अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो है वो तैयार किए हैं, उन्हीं किताबों में से किए हैं, कोई गैस पेपर या कोई अनुमानित नहीं है, उन किताबों में से ही है ताकि वो रिवीजन हो जाए, ठीक है। उसके अलावा गैस पेपर की बात आई तो आप मॉडल पेपर के रूप में एक पेपर यानी दस बारह सेट का निकाल सकते हैं। मैं ये कतई नहीं कहूँगा कि आप सैकड़ों पेपर निकालें गैस पेपर, क्यों? क्योंकि उससे क्या होता है फिर तनाव पैदा होता है, क्योंकि नए नए क्वेश्चन मिलते हैं, आपको आते नहीं हैं, आप सोचते हैं कि आपका तैयारी का लेवल कम है, जबकि ऐसा ज़रूरी नहीं है। एग्ज़ाम में कौन से क्वेश्चन आएंगे हम कोई गैस नहीं लगा सकते। तभी मैंने ये नहीं कहा कि हमने गैस पेपर बनाया है, हमने तो उन किताबों के क्वेश्चनों को तैयार करवाया है ताकि जो है आपको बुक्स के साथ अब मूल्यांकन हो जाए, कितना याद रहा और रिवीजन हो जाए। धैर्य रखें, धैर्य बहुत ज़रूरी है, यानी पेशेंस बहुत ज़रूरी है। अब आप सोचो कि बार बार सोचते रहो कब होगी परीक्षा, होगी कि नहीं होगी, आगे तो नहीं चली जाएगी, ऐसे सवालों से आप बचे रहो। जो होना है वो होके रहेगा, आगे चली जाएगी तो क्या होगा, एग्जाम तो होगा, तैयारी तो करनी होगी। तो आप नेगेटिव सोचो ही मत, आप यही मानो कि जो तारीख फ़िलहाल अपने को पता है 25 अप्रैल, उस पर फ़िलहाल ये पता है, अब आगे जाएगी उसका तो जो राजस्थान के शीर्ष दो तीन जो पदाधिकारी है, सीएम या शिक्षा मंत्री या जो बोर्ड के अध्यक्ष या वो लोग बता सकते हैं। तो वो चीज़ें, जो चीज़ें सामने है ही नहीं, उनके बारे में आप क्यों सोच रहे हैं? आपके सामने है पच्चीस अप्रैल, उसको भी भूल जाओ, आपके सामने है आज का दिन, उसको कैसे मैनेज करना है, जो दस बारह घंटे हैं उनको कैसे मैनेज करना है, और उनमें भी आपके सामने है चार पांच किताबें या चार पांच विषय, दो भाषाएं, सब्जेक्ट, मनोविज्ञान, उनको आप किस तरह से मैनेज करना है। दो तरीके से आप कर सकते हैं, या तो एक दिन में एक या दो विषय लें, या एक दिन में आप पूरे सिलेबस के सभी विषय लें, जैसे दो भाषाएं को भी आप पढ़ें, मनोविज्ञान को भी पढ़ें, या फिर आपको जो काफ़ी अच्छा तैयार है उसे आप छोड़ भी सकते हैं। ठीक है, एक ये भी इस समय आता है कि इतना पढ़ लिया कुछ भी याद नहीं, जिन्होंने अच्छी तैयारी कर रखी है, तो ये एक स्वाभाविक हिस्सा है। एग्जाम से पहले इस प्रकार के ख्याल आना एक स्वाभाविक चीज़ें हैं। निराशा, निराशा भी होगी, आपको लगेगा कि क्या पता होगा कि नहीं होगा, ये सब एक प्रोसेस है, प्रक्रिया है। किसी भी व्यक्ति के सारे दिन एक जैसे नहीं जाते, मनोदशा, मूड बदलते रहते हैं, कभी दिन अच्छा निकलता है, कभी मूड खराब होता है, मगर मूड चाहे कैसा ही हो, आपको अपने समय बर्बाद नहीं करना है, समझाना है अपने आप को। ट्रिक चेंज कर सकते हैं, रणनीति चेंज कर सकते हैं, जगह चेंज कर लें, किताब चेंज कर लें, मगर पढ़ाई से जुड़े रहें। चाहे किसी से डिस्कस कर लिया, चाहे कोई वीडियोज़ वगैरह देख लिया, कैसे करके आपका समय जो है यूं नहीं जाए कि पूरा दिन यूं चला गया, फालतू चला गया। क्या पढ़ें, कितना पढ़ें, तो अभी तो फ़िलहाल महीना भर है, तो जितना पढ़ा जा सकता है उतना पढ़ें। हालांकि पूरे ही दिन आप किताब के आगे बैठे रहो, उससे ज्ञान ज़्यादा नहीं होगा। आपने वो सुना होगा कि पेड़ वाला जो आपने सुना होगा कि कुल्हाड़ी के जो धार में भी समय लगता लगाता था, एक वो कहानी सुनी होगी कि उसकी जो है ना, उस उसने अपनी मेहनत जो है केवल पेड़ काटना, हालांकि पेड़ काटने का उदाहरण थोड़ा गलत है, मगर फिर भी अगर हम लकड़ी की बात करें कुल्हाड़ी से, तो कुल्हाड़ी के धार भी ज़रूरी है। तो धार का मतलब हुआ कि आप अपने माइंड को थोड़ा रेस्ट भी दें, घंटा भर पढ़ा थोड़ा रेस्ट दिया, दिन में थोड़ा रेस्ट कर लिया, नाइट में पूरी नींद ली, भोजन बराबर किया, माइंड को सेट रखा, फालतू बातों में नहीं उलझाया, कोई माथापच्ची कर रहे हैं उनको करने दो, फालतू में फ़ोन पर ज़्यादा बात करके एनर्जी को वेस्ट नहीं किया, बिना काम सोशल मीडिया पर टाइम बर्बाद नहीं किया, हाई हल्लो में, मतलब केवल काम की चीज़, जैसे मोती मोती चुग रहे हैं ना उस तरह से। तो अपने माइंड को सही जगह केंद्रित करें, एनर्जेटिक रखें, एनर्जी को फालतू में वेस्ट नहीं होने दें और अपने आप को तैयार करने के लिए रेस्ट भी करें। आप सोच रहे हैं कि सुबह से शाम तक बस किताब को लेके बैठा रहूँगा तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, नहीं, बीच बीच में आराम भी ज़रूरी है, रेस्ट भी ज़रूरी है, बदलाव भी ज़रूरी है, और जो परिवर्तन कर रहे हैं वो भी अपने आप में एक रेस्ट है। इसलिए थोड़ा वैज्ञानिक तरीके से और टेक्निकल तरीके से आप जो है पढ़ें। बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क के बजाय स्मार्ट वर्क जो है वो करें। यानी कि मान लीजिए स्मार्ट वर्क का क्या मतलब हुआ, कुछ विद्यार्थी नोट्स वोट्स तैयार करते हैं बहुत बड़ी मान लो, उसके बजाय अंडरलाइन कर लिया, या मान लो आपने चीज़ें व्यवस्थित रखी तो वो आसानी से मिल गई आपको, नहीं तो चीज़ें ढूँढने में दो लाइन इस रजिस्टर में लिख दी, दस लाइन उस रजिस्टर में लिख दी, तो ढूँढने में टाइम चला जाता, वो कोई उपयोग नहीं होता। तो स्मार्ट तरीके से काम करें जिसका कि परिणाम जो है ज़्यादा से ज़्यादा मिले। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद में आप एक बार फिर से नए सिरे से जुड़ जाएंगे। वीडियो को लाइक करके आप अपनी प्रतिक्रिया बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अभी तक नहीं कर रखा हो तो। और आप एक बार देख सकते हैं वो पेपर अगर आपको लाभदायक लगे तो yes Guru एप के ऊपर सैम्पल टेस्ट पेपर्स नाम से हमने तीन चार डाल रखे हैं, वो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो कोर्स में भी जाके बाकी पेपर भी देख सकते हैं अगर आपको टाइम हो तो। आपको लग रहा है कि आपको मूल्यांकन की आवश्यकता है, पेपर्स की आवश्यकता है, तो अगर आपको लग रहा है कि नहीं आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है तो कोई ज़रूरी नहीं है। मुख्य उद्देश्य ये था इस वीडियो का कि 40 दिन है वो भी अभी बहुत कीमती है और 40 दिन में भी आप काफ़ी कुछ कर सकते हो, अपने परिणाम को अपने पक्ष में कर सकते हो, सकारात्मक परिणाम की ओर आप अभी भी मुड़ सकते हो। आप निराश नहीं हो, हताश नहीं हो और आगे आने वाले 40 दिनों को सही ढंग से मैनेज कीजिए। आप अगर रोज़ के, जैसे मान लीजिए अगर हम रोज़ के एक घंटे में पाँच पन्ने पढ़ें, दस घंटे में पचास पृष्ठ, अब रिवीजन का वक्त है तो थोड़ा ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। तो रोज़ के अगर आप सत्तर पृष्ठ भी पढ़ते हैं तो चालीस दिन में कितने हो गए, अट्ठाईस सौ पृष्ठ हो गए। अट्ठाईस सौ पृष्ठ की कोई भी किताब जो है आती नहीं है। मान लीजिए इतनी बड़ी किताब है तो इसमें भी कितने पृष्ठ होंगे, लगभग पाँच सौ पृष्ठ है। तो इस प्रकार की आप जो है ये तीन किताबें हुई पंद्रह सौ पृष्ठ की, यानी आप इतनी किताबें जो है अभी भी चालीस दिन में आंखों में से निकाल सकते हैं। और अब आपको लाइन टू लाइन पढ़ना नहीं है, मेन मेन चीज़ों को रिवीजन करना है, फैक्ट देखने हैं, मोटी मोटी और मेन मेन चीज़ें, ज़्यादा डीपली मत जाना, विस्तृत जाना, यानी ऐसे गहराई में जाने के बजाय ऐसे ज़्यादा जाना। समझ गए होंगे आप। सभी सब्जेक्ट को थोड़ा थोड़ा ध्यान देते हुए सभी को रिवीजन करो। एक ही सब्जेक्ट के एक टॉपिक में आप डूब गए कि बस इसमें से कोई प्रश्न बाहर नहीं जाए, इसकी मैं पांच किताबें पढ़ लूँ एक टॉपिक को, वो नहीं करें। विस्तार में आप जाएं और पूरे सिलेबस को टच करने का प्रयास करें। उम्मीद करते हैं, दुआ करते हैं कि कामयाबी आपके कदमों में होगी, रीट आप कवर करोगे और 2021 आपके लिए विशेष आनंददायी सफलतादायी साल सिद्ध होगा। धन्यवाद।